Madhya Pradesh का रीवा शहर अपने प्राचीन परंपराओं, प्राकृतिक सौंदर्य और धरोहर और ऐतिहासिक विरासत के लिए जाना जाता है। लेकिन जिस ऐतिहासिक विरासत को संजो कर रखना चाहिए, उसमें से कुछ इमारतें अब धीरे धीरे खंडहर में तब्दील हो रही हैं। रीवा के उपरहटी स्थित ऐतिहासिक किला के पीछे राजघाट के तट पर बनी प्राचीन इमारत और छतुरियां या तो खंडहर में तब्दील हो रही हैं या झाड़ियों में गुमनाम हो रही हैं। इन जगहों पर अवैध रूप से कब्जा भी किया जा रहा है, जबकि ये प्राचीन इमारतें और स्मारक अपने आप में दुर्लभ हैं। प्राचीन शिल्पकारी और बनावट का उदाहरण है। इतिहासकार असद खान ने बताया कि रीवा रियासत अंतर्गत अखाड़ घाट और राजघाट और लक्ष्मण बाग स्थित प्राचीन धरोहर झाड़ियों में गुमनाम हो रही है। इन जगहों पर महाराजाओं, योद्धाओं और उनके पारिवारिक सदस्यों के अंतिम संस्कार वाले स्थान की स्मारक छतुरियां देखरेख के अभाव में खंडहर में तब्दील होती जा रही हैं। असद खान ने बताया कि यदि ऐसी ही लापरवाही होती रही तो ऐसे में रीवा इन विरासत को हमेशा हमेशा के लिए खो देगा। अब से कुछ वर्षों पहले तक इन छतुरियों का रखरखाव सही तरीके से होता रहा है, जिसके चलते सैकड़ों वर्षों के बाद भी यह सुरक्षित थी और यह स्थान खूबसूरत दिखाई देता था। इतिहासकार असद खान बताते हैं कि रीवा स्थित इन छतुरियों की जो नक्काशी है वह उस दौर की कलाकृतियों का प्रदर्शन भी करती है। इसलिए इतिहास व पुरातत्व पर अध्ययन करने वाले लोग भी यहाँ दूर दूर से आते हैं और इसके अलावा इन स्थानों पर पूर्व महाराजाओं के प्रति आस्था रखने वाले लोग श्रद्धांजलि देने पहुंचते थे। लेकिन अभी इनकी हालत जर्जर होती जा रही है। आलम यह है कि पिछले कई वर्षों से यहाँ का दरवाजा नहीं खोला गया है, जिससे यहाँ साफ सफाई का काफी अभाव है। चारों तरफ झाड़ियां ही झाड़ियां हो गई हैं। ऐतिहासिक विरासत की देखभाल करने में प्रशासन रुचि नहीं ले रहा है, जबकि यहाँ के इतिहासकार और सामाजिक क्षेत्र से जुड़े लोग लगातार यहाँ के संरक्षण की मांग कर रहे हैं। इतिहासकार असद खान ने बताया कि लक्ष्मण बाग, राजघाट और अखाड़ घाट में स्थित महाराजाओं व उनके परिवार के सदस्यों की छतुरियां ऐतिहासिक दृष्टि से भी महत्वपूर्ण हैं। लोग यहां पर आना चाहते हैं, इनके डिजाइन व और कारीगरी का अध्ययन भी करना चाहते हैं। यदि सही ढंग से इस जगह का रखरखाव किया जाए तो इस जगह को पर्यटन क्षेत्र के रूप में विकसित किया जा सकता है। इससे इन जगहों को देखने के लिए दूर-दूर से लोग आएंगे और पर्यटन विभाग की कमाई भी होगी।
देखिए, रीवा किला के पीछे जो छतरियां हैं वो कई महाराजाओं की छतरियां हैं, कुछ महारानियों की भी छतरियां हैं, कुछ राजकुमारी की भी छतरियां हैं। दरअसल ये जो एक ऐतिहासिक इमारत हमारा रीवा का किला और बीहर नदी के किनारे ये छतरियां बनी हुई हैं। उनकी नक्काशी आप देखेंगे तो नक्काशी मैं समझता हूं कि ताजमहल की किसी जाली से कमज़ोर नहीं है। वो बेजोड़ जालियां हैं, बेजोड़ हैं वो, और सब के सब छतरियों की जो जालियों की संगतराशी है, उस पूरे के पूरे संगतराश पूरे rewa के थे और उसको बेहद खूबसूरती से तराशा गया है। लेकिन आज आप देखिएगा, राजस्थान में देखिए कि छोटी से छोटी चीज़ को अपनी धरोहर के तौर पे किस तरह से विकसित किया है। आज वो अर्निंग का स्रोत है और टूरिस्ट वहाँ पे खिंचे चले आ रहे हैं। लेकिन हमारे यहाँ इतनी दुर्लभ ऐतिहासिक पुरातात्विक धरोहरें हैं, हमारी heritage है, हम उस पे कोई फिक्रमंद नहीं उसके लिए। आप वहाँ पर जाके देखेंगे कि एक छतरी महाराजा वेंकटरमन सिंह जी के माता की है, माता जी की है, शिवदान कुंवरी जी की है। उसमें किसी ने कुछ बना लिया है, किसी ने उसमें घर बना रखा है, उसमें कब्जा कर रखा है लोगों ने। अगर आज देखिए, नदी का किनारा और किले का किनारा दोनों के बीच में है वो, और उसको बेहतरीन उपवन बनाया जा सकता है। खूबसूरत राजघाट है, लोग वहाँ पर आते हैं, बीहड़ बिछिया का संगम है, आ, सोन और बिछिया मिलके बीहड़ बनती हैं। तो इतना शानदार उसका लोकेशन है और पाथवे भी बन रहा है, शायद यहाँ तक आ भी जाए। तो आज ज़रूरी इस बात का है कि उसको उसका सौंदर्यीकरण किया जाए और जिन लोगों ने कब्जा कर रखा है, बेजा कब्जा कर रखा है, किसी के स्मारक में आप कब्जा नहीं कर सकते हैं, किसी के धरोहर पे, किसी के शमशान पे या किसी के छतरी पे, किसी के चबूतरे पे आप कब्जा नहीं कर सकते हैं। लेकिन आप वहाँ पर देखेंगे कि लोगों ने उसमें बेजा कब्जा कर रखा है और उसको तोड़ फोड़ रहे हैं। ऐतिहासिक धरोहर जो सौ साल से पुरानी हो जाती है जिस इमारत को, आप उसको छेड़छाड़ नहीं कर सकते हैं, आप ना मनपसंद का नहीं बना सकते हैं। वो उसी तौर पे रिपेयर होगा, उसी तौर पे मरम्मत होगा जिस तौर पे बना हुआ है वो।